Hello guys, welcome to science workshop, this is Kusum here. इस वीडियो में हम interference microscopy के बारे में पढ़ेंगे। interference microscopy जो कि Light Microscopy का ही एक टाइप होती है, ठीक है। Light Microscopy जिसके अंदर हम किसी भी ऑर्गेनिज्म को या फिर ऑब्जेक्ट को जिसको हम डायरेक्ट आई से नहीं देख सकते उसको विजुअलाइज करने के लिए माइक्रोस्कोप में लाइट का यूज़ करते हैं, उसको हम क्या आ, क्या बोलते हैं, Light Microscopy बोलते हैं। सो जो interference microscopy होती है उसके अंदर हम किसका यूज़ करेंगे, हम करेंगे लाइट का यूज़। ओके, तो इसके बारे में हम थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे, इसके आ, इसका principal क्या होता है, साथ ही साथ इसके applications क्या हैं, कैसे ये वर्क करता है और इसके डिसएडवांटेज क्या-क्या हैं, ये सारी की सारी चीज़ें हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। सो, अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप मुझे Telegram चैनल पे ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram चैनल का नाम है Science Workshop और इसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाएगा। अगर आप चाहे तो मुझे Twitter पे भी फॉलो कर सकते हैं, kusum चौधरी के नाम से आपको प्रोफाइल मिल जाएगा और इसका जो लिंक है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये एक क्लास होने वाला है या फिर बोलूँ या तो ये लाइव क्लास मैं कल कर दूँगी या फिर आपको वीडियो मिल जाएगा इसका। Light Microscopy के जो जितने भी टाइप हैं, यानी कि ब्राइट फील्ड microscopy है, dark field microscopy, phase contrast, confocal, polarised and interference microscopy, ये सारे के सारे टाइप है Light Microscopy के, जो कि एक एक करके हम वीडियोस में कवर कर चुके हैं। लेकिन इस वीडियो में या फिर ये वाला जो वीडियो होने वाला है इसके अंदर आपको सारे के सारे टाइप जो है Light Microscopy के सिर्फ एक वीडियो में वापस से रिवाइज हो जाएँगे और एग्जाम टाइम में भी रिवीजन करने में इसमें हेल्प मिलेगा आपको। सो, आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो कि इसको लाइव करें या फिर इसका वीडियो ही बना दूं मैं, ठीक है। सो, अब आते हैं अपने interference microscopy के ऊपर। Interference microscopy जिसको हम quantitative micro sorry quantitative interference microscopy भी बोल देते हैं, ये एक ऐसी टेक्निक है जिसको डेराइव किया गया है किससे, फेज कंट्रास्ट microscopy से जो है वो इसको डेराइव किया गया है। और ये एक सेंसिटिव जो टेक्निक है, बट ये ज़्यादा सेंसिटिव है फेज कंट्रास्ट microscopy से, क्योंकि interference microscopy में हम ज़्यादा क्लेरिफाई इमेज जो है वो देख सकते हैं as compare to phase contrast microscopy के। यानी कि interference microscopy में हमें जो इमेज मिलेगी वो ज़्यादा मैग्नीफाई होगी, ज़्यादा क्लैरिफाई होगी, रिजोल्यूशन पावर भी उसका ज़्यादा होगा as compare to phase contrast microscopy. Okay, सो, इस टेक्निक में हम क्या करते हैं, ये जो टेक्निक है वो उसके अंदर एक लाइट सोर्स होता है जिससे जो लाइट निकलती है और जो प्रिज्म के ऊपर में जाके पड़ती है। लाइक like हमारे पास में एक लाइट सोर्स है, एक लाइट सोर्स होता है इसके अंदर और इससे जो लाइट है वो निकलेगी और हमारे पास में एक प्रिज्म होता है, ये प्रिज्म के ऊपर गिरेगी ये लाइट और ये प्रिज्म जो है वो इसको दो लाइट बीम्स में जो है वो स्प्लिट कर देता है, ठीक है। सो ये जो प्रिज्म ने दो लाइट बीम में इसको स्प्लिट करा तो इसमें से एक लाइट बीम को हम क्या बोलते हैं, ऑब्जेक्ट बीम बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ऑब्जेक्ट बीम बोलते हैं। और दूसरी जो बीम है उसको हम बोलते हैं रेफरेंस बीम। ये यहाँ पे है रेफरेंस बीम, ठीक है। ऑब्जेक्ट बीम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ये वाली जो बीम है लाइट की, ये स्पेसिमेन को क्रॉस करके जाएगी अपने, ठीक है। और ये जो रेफरेंस बीम है दूसरी वाली, ये हमारे स्पेसिमेन को टच करके भी नहीं जाएगी, ये इसके पास वाले एरिया से निकल के जाएगी, ओके। सो इंटरफेरेंस ऑक्योर होता है जब ये जो लाइट है, ये लाइट बीम है, उनमें एक में तो रिटार्डेशन हो जाएगा और दूसरी एडवांस हो जाएगी। उस टाइम में क्या होगा, इंटरफेरेंस ऑक्योर हो जाएगा, इंटरफेरेंस जो है वो उत्पन्न हो जाएगा, ठीक है। और ये जो इंटरफेरेंस यानी ये जो डिफरेंस आ रहा है लाइट बीम में, रिटार्डेशन हो रहा है एक में और एक एडवांस हो रही है। रिटार्डेशन का मतलब होता है कि वो डल हो जाएगी वो लाइट बीम, ठीक है, या फिर वो स्लो हो जाएगी हम बोल सकते हैं समझने के लिए। तो जब एक लाइट बीम डल हो गई, अगर डल हो गई तो वहाँ से क्या होगा, डिम लाइट आगे जाएगी, समझने के लिए हम बोल सकते हैं। और जो एडवांस जो लाइट बीम है उससे जो लाइट आएगी वो ज़्यादा ब्राइट होगी, ठीक है। तो ये जो डिफरेंस पैदा हुआ है इन दोनों के बीच में, इन दोनों ऑब्जेक्ट बीम और रेफरेंस बीम के बीच में, इसी की वजह से हमें जो है स्पेसिमेन की एक डिटेल्ड इमेज देखने को मिलती है, ओके। सो यहाँ पे these beams allow specimen to be seen through the difference in the field caused by the two beams and and the differences of the two images allow detail to details to be seen. यानी स्पेसिमेन की जो डिटेल्ड इमेज को ये अलाउ करती है देखने के लिए, बिकॉज इनके अंदर डिफरेंस ऑक्योर हुआ है इसी वजह से, ठीक है। सो आई होप समझ में आ गया होगा interference microscopy में क्या होता है। एक बार फिर से हम इसको देखते हैं। सो interference microscopy की अगर हम बात करें, interference microscopy, ठीक है, तो इसके अंदर क्या होगा, हमारे पास में एक होता है लाइट सोर्स, लाइट सोर्स होता है और इस लाइट सोर्स से क्या निकलेगी, लाइट निकलेगी। अब ये जो लाइट आई है ये हमारे पास में एक प्रिज्म होगा, इस प्रिज्म के ऊपर में ये गिरेगी और आगे ये प्रिज्म इसको दो लाइट बीम में क्या कर देगा, स्प्लिट कर देगा। इसमें से एक जो लाइट बीम है उसको हम ऑब्जेक्ट बीम बोलते हैं, ठीक है, और दो, जो दूसरी लाइट बीम है उसको हम रेफरेंस बीम बोलते हैं, रेफरेंस बीम बोलते हैं। सो यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट बीम है, यहाँ पे ये जो ऑब्जेक्ट बीम है ये तो हमारे जो स्पेसिमेन होता है उसको क्रॉस करके जाएगी, ठीक है, यानी उसके ऊपर से होके जाएगी। और ये जो रेफरेंस बीम है ये हमारे स्पेसिमेन को टच करे बिना ही जाएगी, स्पेसिमेन को जो है वो टच नहीं करेगी, यानी इसके आसपास के एरिया से ये गुजर जाएगी, ठीक है। अब आगे जाके क्या होगा कि ये ऑब्जेक्ट बीम और रेफरेंस बीम में एक तो हो जाएगी रिटार्डेड, रिटार्डेड हो जाएगी और उसकी वजह से दूसरी क्या हो जाएगी, एडवांस हो जाएगी। रिटार्डेड और एडवांस का मतलब क्या हुआ यहाँ पे कि ये रिटार्डेड यानी डल हो जाएगी एक बीम और दूसरी जो है वो ब्राइट या फिर फास्ट हो जाएगी, ठीक है। तो ये जो डिफरेंस पैदा हुआ है यानी इंटरफेरेंस जो ऑक्योर हुआ है, इसकी वजह से ही हमें स्पेसिमेन की इमेज जो है एक डिटेल्ड इमेज हमें देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो मेनली ये इसका प्रोसेस होता है interference microscopy में। और हम देखें कि रिटार्डेड हो रही है और एडवांस हो रही है, यानी इसकी अंदर इंटरफेरेंस जो है वो ऑक्योर हो रहा है। और हमने देखा था कि जो फेज कंट्रास्ट microscopy है वहाँ भी फेज में थोड़ा सा डिफरेंस क्रिएट हो रहा था और उसी वजह से इमेज हमें दिख रही थी। तो ये इसका जो principal है वो आपको समझ में आ गया होगा। ये वेव इंटरफेरेंस की बात करें तो ये दो टाइप का होता है, एक तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होता है और दूसरा होता है डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। अगर कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस की बात करें, अगर ये कोई वेव एक ही सोर्स से निकली हुई है और ये एक ही डायरेक्शन में ऐसे मूव कर रही है और ये वाली भी सेम डायरेक्शन में कर रही है, देखो सेम जगह से निकल रही है और ये भी सेम जगह से निकल रही है, तो जब ये ऐड होगी तो आगे हमें रिजल्ट वाली जो वेव मिलेगी, रिजल्ट में जो वेव मिलेगी उसका जो एम्पलीट्यूड है वो भी ऐड हो जाएगा, यानी ये दोनों वेव जो है वो ऐड हो जाएगी और इस वजह से हमें हाई एम्पलीट्यूड की ये जो वेव मिल रही है, ठीक है, इसको हम बोलते हैं कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। और दूसरा हम देखें कि अगर वेव डिफरेंट वेव, डिफरेंट जो डायरेक्शन से मूव कर रही है, ये यहाँ से निकल रही है और ये वाली यहाँ नीचे से निकल रही है। अब इसको ऐड करेंगे तो क्या होगा, ये जीरो हो जाएगा और फाइनल जो रे, जो वेव हमें मिलेगी वो एक प्लेन लाइन में मिलेगी, ठीक है। कंस्ट्रक्टिव का मतलब ही यहाँ पे हुआ कि कंस्ट्रक्ट हो रही है, यानी ये जोड़ देंगे तो क्या हो रही है, कंस्ट्रक्ट हो रही है, ये दोनों आपस में जुड़ जाएगी और यहाँ पे सेकंड डिस्ट्रक्टिव में क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो आप ये याद रखना, कंस्ट्रक्टिव में जो है वो हाई एम्पलीट्यूड मिलेगा और डिस्ट्रक्टिव में एम्पलीट्यूड जो है वो जीरो हो जाएगा। सो, आप यहाँ देख सकते हैं कि वेव इंटरफेरेंस हम बोल किसको रहे हैं, तो वेव इंटरफेरेंस जो है वो एक ऐसा फिनोमिनोन है जिसमें दो या दो से अधिक वेव्स जो है वो सुपर इम्पोज होती हैं, यानी कि आगे जाके जुड़ती हैं और फाइनल रिजल्ट हमें मिलता है। तो रिजल्ट में जो वेव मिलेगी वो तो ग्रेटर एम्पलीट्यूड की भी हो सकती है, लोअर एम्पलीट्यूड की भी हो सकती है और सेम एम्पलीट्यूड की भी हो सकती है। सो, हमने कंस्ट्रक्टिव में देखा ग्रेटर एम्पलीट्यूड मिला है हमें और डिस्ट्रक्टिव में हमें देखा लोअर एम्पलीट्यूड हमें देखने को मिला है, ठीक है। I hope समझ में आ गया होगा ये वाला कॉन्सेप्ट भी। वैसे हम फेज कंट्रास्ट में भी ये थोड़ा देख चुके हैं। नेक्स्ट आता है डिफरेंशियल इंटरफेरेंस कंट्रास्ट microscopy. इस ये जो है वो interference microscopy का ही एक टाइप बोल सकते हैं जो कि हम पढ़ने वाले हैं। सो, यहाँ पे वेरिएशन होते हैं interference microscopy में, जिसको हम डिफरेंशियल इंटरफेरेंस कंट्रास्ट microscopy बोलते हैं और इस डी आई सी बोल देते हैं शॉर्ट में इसको। और इसी microscopy को हम एक दूसरे नाम से भी जानते हैं, नोमार्स्की interference microscopy के नाम से भी हम इसको जानते हैं, या फिर सिंपली नोमार्स्की microscopy भी हम इसको बोल देते हैं, क्योंकि यहाँ पे हम जो प्रिज्म का यूज़ करेंगे ना उसको वो एक नोमार्स्की प्रिज्म होता है, ठीक है। इस वजह से हम इसको नोमार्स्की microscopy भी बोल देते हैं। तो इसके अंदर होता क्या है कि ये जो ऑप्टिकल microscopy टेक्निक है ये एक ट्रांसपेरेंट सैंपल है हमारे पास में, या फिर जिसको स्टेन करना नहीं होता में अनस्टेन्ड ट्रांसपेरेंट सैंपल है, उसको हम यहाँ पे कंट्रास्ट को एनहेंस करके इमेज को देख सकते हैं। और जो दो बीम्स होती हैं वो एक सिंगल पोलराइज्ड लाइट से प्रोड्यूस हो जाती हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए तीन चीज़ें जो मेन चीज़ें होती हैं यहाँ पे, एक होता है पोलराइजर यहाँ यूज होगा, दूसरा होगा ये वॉल्स्टन या फिर नोमार्स्की प्रिज्म जो है वो यहाँ पे यूज़ होगा, और यहाँ और यहाँ दो नोमार्स्की प्रिज्म यहाँ पे यूज़ होते हैं। ये फर्स्ट वाला है और ये सेकंड नोमार्स्की प्रिज्म है, ठीक है। फर्स्ट जो नोमार्स्की प्रिज्म यहाँ पे लगा हुआ है ये तो क्या करेगा, लाइट को स्प्लिट कर देगा, और जो सेकंड वाला है वो लाइट को कंबाइन करके निकालेगा, ठीक है।
सो, एक पॉलराइजर यहाँ लगा हुआ है दूस, दूसरा नोमार्स्की प्रिज्म यहाँ पे लगा हुआ है और तीसरा यहाँ पे एनालाइजर लगा हुआ है, ठीक है। ये तीन मेन चीज़ें होती हैं। ओके, सो हम देखते हैं कि डिफरेंशियल जो इंटरफेरेंस कंट्रास्ट microscopy है उसमें एक लाइट सोर्स है हमारे पास में जिससे लाइट निकलती है, लेकिन यहाँ पे जो लाइट होगी वो एक वाइट लाइट होगी और अनपोलराइज्ड लाइट होगी। अनपोलराइज्ड लाइट यानी वो सभी डायरेक्शन में वाइब्रेट हो सकती है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, फर्स्टली एक पॉलराइजर लगाते हैं जो कि ये सभी डायरेक्शन में मूव करने वाली जो लाइट है उसको आगे आगे जाने देगा, सिर्फ एक डायरेक्शन में एक ही प्लेन पे वाइब्रेट करने वाली लाइट्स को, ठीक है। अब यहाँ से जो लाइट निकलेगी वो अब इस टाइप की कुछ लाइट निकलेगी, यानी एक ही डायरेक्शन में क्या कर रही है ये वाइब्रेट कर रही है। अब ये जो पॉलराइज्ड लाइट यहाँ से निकल रही है ये हमारे नोमार्स्की प्रिज्म यानी वॉलस्टोन पे गिरती है और जब ये वॉलस्टोन पे गिरेगी और आगे निकलेगी तो ये लाइट को स्प्लिट कर देगा, यानी दो लाइट बीम में इसको स्प्लिट कर दिया। अब ये कंडेंसर लेंस पे गिरती है और कंडेंसर लेंस जो है वो इस लाइट को, इन लाइट बीम्स को हमारे स्पेसिमेन पे फोकस करता है। ये हमारा स्पेसिमेन स्लाइड है, ठीक है। अब यहाँ पे एक लाइट वेव ऐसी होती है जो कि क्या होती है, ऑब्जेक्ट क्या बोलते हैं, ऑब्जेक्ट बीम बोलते हैं और दूसरों को, दूसरी को रेफरेंस बीम बोलते हैं। जो हमारे ऑब्जेक्ट से होके गुजर रहेगी, यहाँ से इस स्पेसिमेन से होके गुजरेगी, उसको हम ऑब्जेक्ट बीम बोल रहे हैं। और जो लाइट बीम साइड से, साइड वाले एरिया से या फिर हमारे ऑब्जेक्ट को छू के या फिर टच करके नहीं निकलेगी, उसको हम रेफरेंस बीम बोल रहे हैं। तो दोनों बीम्स आगे निकल जाती हैं और ऑब्जेक्टिव लेंस के ऊपर पड़ती हैं, ठीक है। अब ऑब्जेक्टिव लेंस पे गिरने के बाद में ये आगे जाती है और एक और प्रिज्म हमें हमारे पास में यहाँ पे होता है जिसको हम नोमार्स्की प्रिज्म बोलते हैं। और ये जब यहाँ से निकलेगी तो ये दोनों को कंबाइन कर देगा। एक यहाँ पे क्या होगा, इनका सुपर इम्पोज होगा। यहाँ पे ये दोनों वेव्स क्या हो जाएगी, मिल जाएगी, यानी इंटरफेरेंस हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। जो मैंने बताया था ना कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस बताया था, यानी जहाँ पे जुड़ रही है दो वेव्स, तो यहाँ पे सुपर इम्पोज होगा इन दोनों वेव्स का। और यहाँ से जब वेव निकलेगी वो यहाँ से मतलब एक कंबाइंड वेव निकलेगी इन दोनों वेव से, और जो कि एनालाइजर पे पड़ेगी। एनालाइजर हम इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि ये जो लाइट थी वो पॉलराइज्ड लाइट थी यहाँ पे, तो इस पॉलराइज्ड लाइट को डिटेक्ट कौन करेगा, डिटेक्ट करने का काम तो एनालाइजर ही करेगा, जो कि हमने लास्ट वीडियो में देखा था कॉन्फोकल microscopy में, सॉरी पॉलराइज्ड microscopy में माइंड से स्लिप हो गया था। सो पॉलराइज्ड microscopy में हमने देखा था कि पॉलराइज्ड जो लाइट है उसको एनालाइज यानी डिटेक्ट करने का काम एनालाइजर करता है और फाइनली ये एनालाइजर से होते हुए ये लाइट आएगी ऑक्यू ऑक्यूलर लेंस पे और यहाँ पे आई पीस लेंस पे जो है वो हमें इमेज देखने को मिल जाएगी। तो ये इसका पूरा प्रोसेस था। I hope समझ में आ गया होगा और इसी को मैंने थ्योरी में भी एक्सप्लेन कर रखा है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि जो इस टेक्निक में हम अनस्टेंड या फिर ट्रांसपेरेंट सैंपल को आ, के कॉन्ट्रास्ट को हाई करके इमेज को देख सकते हैं, जो कि दो बीम्स जो है वो एक पॉलराइज्ड लाइट से प्रोड्यूस होती हैं। Initially the polarized light is divided into two rays polarized to each other, यानी कि सबसे पहले जो पॉलराइज्ड लाइट है वो दो रे में स्प्लिट हो जाती है, ठीक है, जिसको एक रे को हम बोलते हैं सैम्पलिंग रे, जो कि हमारे सैंपल से होके गुजरती है, और जो हमारे सैंपल को टच करके नहीं गुजरती उसको हम बोलते हैं रेफरेंस रे, ठीक है। When enters in the first Nomarski modified Wollaston prism, जब ये पहले प्रिज्म पे पड़ती है ना तो उस टाइम ये दो रे में स्प्लिट हो गई, और जिसमें से एक रे को हम सैम्पलिंग रे बोल रहे हैं और दूसरी रे को हम रेफरेंस रे बोल रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट में हम यहाँ देखते हैं, then this two rays are focused by the condenser for passage through the sample and travel to adjacent area of the sample divided by the shear. उसके बाद में ये दो रे ऐसे निकली, ये लाइट सोर्स था हमारा और यहाँ पॉलराइजर लगा हुआ है, पॉलराइज्ड लाइट यहाँ होके गुजरी और ये हमारा प्रिज्म था, ये प्रिज्म मान लो। अब ये दो में स्प्लिट हो गई, ये वाली सैम्पलिंग रे बोल रहे हैं, ये वाली रेफरेंस रे बोल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो सैम्पलिंग रे है वो तो हमारे स्पेसिमेन से होके गुजरती है और कंडेंसर लेंस जो है वो इसको फोकस करता है आगे, यानी हमारे पास में यहाँ कंडेंसर लेंस लगा हुआ है और ये इसको फोकस करेगा आगे सैम्पलिंग स्पेसिमेन स्टेज के ऊपर। सो इसके बाद में क्या होगा, ये स्टेज के ऊपर आ गया, ये हमारा स्टेज है। वैसे ये पूरा पिछले डायग्राम में हम समझ चुके हैं, यहाँ वापस से ये पॉइंट समझने के लिए मैं आपको बता रही हूँ। ये कंडेंसर लेंस है, ठीक है, राइटिंग पे मत जाना। सो, क्या आगे क्या होगा, इसको हटाना ही पड़ेगा। After that they will face different optical wave length where area differ in refractive index और thickness which will cause a change in a phase of a ray, phase of one ray relative to the other according to the delay experienced by the wave in the more optically dense material.
देखो हमारे पास में ये स्टेज है, यहाँ पे मान लो ये हमारे पास में हमारा स्पेसिमेन रखा हुआ है। अगर ये स्पेसिमेन रखा हुआ है और यहाँ से कोई रे होके गुजरेगी तो यहाँ पे तो डेंस मटेरियल रखा हुआ है ना। अगर डेंस मटेरियल होगा तो और ये एक रे निकलेगी जहाँ पे कुछ नहीं रखा हुआ, यानी बिना स्पेसिमेन को टच करे निकलेगी, ठीक है। तो इनके बीच में एक का स्पीड तो ज़्यादा हो ही जाएगा और एक जो डेंस मटेरियल से निकलेगी उसका स्पीड कम हो जाएगा। तो इस तरह से एक रे को डिले हो जाएगा, एक रे जो है वो फास्ट चली जाएगी, ठीक है। और ये जो इंटरफेरेंस प्रोड्यूस हो रहा है, इंटरफेरेंस प्रोड्यूस हो रहा है, इसकी वजह से जो है हम आगे इमेज प्लेन पे एक डिटेल्ड और थ्री डी इमेज देख पाते हैं, ठीक है। सो लास्ट में क्या होगा, सैंपल से भी निकल गई। अब सैंपल से निकलने के बाद में वो ऑब्जेक्टिव लेंस पे पड़ती है। ऑब्जेक्टिव लेंस के बाद में हमारे पास में दूसरा नोमार्स के मॉडिफाइड वॉल्स्टन प्रिज्म होता है और वहाँ से जब ये गुजरेगी तो वो दो रेज को ज्वाइन कर देगा और एक पोलराइज्ड रे जो है वो वहाँ से निकलेगी और जिसकी वजह से हमें आगे three D three dimensional appearance image मिलेगी, ठीक है, यानी थ्री डी इमेज हमें देखने को मिलेगी। So this final junction of ray, यानी कि दोनों रेज को हमने जोड़ दिया तो ये जंक्शन जो हुआ है ये इंटरफेरेंस को लीड करता है, यानी इस वजह से यहाँ पे इंटरफेरेंस होगा, ऑक्योर होगा, और जिसकी वजह से ब्राइटनिंग और डार्कनिंग इमेज हमें मिलेगी। यानी एक जगह एक तो बीम आई है उसकी वजह से ब्राइट इमेज हमें मिल रही है और एक डार्क मिल रही है। तो इस वजह से इन दोनों ब्राइटनिंग और डार्कनिंग के दोनों की वजह से ही क्या होगा, हमें इमेज मिलती है, ठीक है। मान लो एक लाइट बीम है, अब एक तो डिम लाइट है और एक जो लाइट बीम है वो है ब्राइट, और इसी वजह से हम प्रॉपर क्लियर मैग्नीफाइड इमेज यहाँ पे देख पाते हैं, ठीक है। I hope समझ में आ गया होगा। सो, ये पूरा एक्सप्लेनेशन था जो मैं पहले भी इस डायग्राम में बता चुकी हूँ कि कैसे क्या होता है। अगर आप समझना चाहें तो हम वापस से भी देख सकते हैं। आ, हम यहाँ देखेंगे हमारे पास में क्या है, हमारे पास में है एक लाइट सोर्स। यहाँ मान लो हमारे पास में है एक लाइट सोर्स, ओके। अब यहाँ से लाइट निकली, अब ये लाइट जो है वो ऐसी लाइट है जो कि नॉन पोलराइज्ड लाइट है, ओके। तो यहाँ से जो लाइट गई तो वो पोलराइज़र पे पड़ती है, यहाँ पे ये पोलराइज़र है, जो कि इस लाइट रेज को क्या कर देगा, पोलराइज कर देगा, यानी एक ही डायरेक्शन में ये वाइब्रेशन दिखाएँगे, शो करेंगी। और अब आगे यहाँ एक लगा हुआ होता है नोमार्स्की प्रिज्म, ये एक नोमार्स्की प्रिज्म लगा हुआ है, इसको शॉर्ट में एनपी लिख रही हूँ मैं। अब ये इस लाइट रे को दो बीम में स्प्लिट कर देता है और एक बीम को हम ऑब्जेक्ट या फिर सैम्पलिंग बीम बोलते हैं, ऑब्जेक्टिव बीम या फिर सैम्पलिंग बीम आप लिख सकते हो, ऑब्जेक्ट रे बोल दो, और दूसरी को हम बोल देते हैं रेफरेंस रे, ठीक है, रेफरेंस रे। देन आगे क्या होगा, हमारे पास में एक कंडेंसर लेंस लगा हुआ होता है, ये है कंडेंसर लेंस, कंडेंसर लेंस लगा हुआ है। अब ये क्या करेगा, इन लाइट्स को क्या कर देगा, हमारे ऑब्जेक्ट पे फोकस करेगा। ये हमारा, सॉरी, ऑब्जेक्ट यानी स्पेसिमेन स्टेज, स्पेसिमेन स्टेज पे जो है वो हमारा स्पेसिमेन रखा हुआ है और ये इसके ऊपर फोकस करेगा। अब इसमें से जो ऑब्जेक्ट रे है वो तो हमारे स्पेसिमेन से होके गुजरेगी, ठीक है, और जो रेफरेंस रे है वो साइड बाय जो एरिया है जहाँ स्पेसिमेन नहीं है वहाँ से गुजरेगी। ओके, देन यहाँ हमारे पास में होता है एक ऑब्जेक्टिव लेंस। ऑब्जेक्टिव लेंस से होके ये लाइट रेज जाती हैं और आगे हमारे पास में एक दूसरा क्या होता है, नोमार्स्की प्रिज्म लगा हुआ होता है, नोमार्स्की प्रिज्म टू बोल देते हैं इसको। और यहाँ पे क्या होगा, ये दो रे आई थी, इसको यहाँ पे कंबाइन करके एक रे में निकल जाएँगी ये, ठीक है, ये इस तरह से कुछ कंबाइन हो जाएँगी, यानी यहाँ पे इसका सुपर इम्पोज हो जाएगा और फाइनल एक दूसरी नई रे निकलेगी, जो कि एनालाइजर यहाँ पे एक लगा हुआ है। क्या लगा हुआ है यहाँ, एनालाइजर। एनालाइजर से होते हुए गुजरेगी और फाइनली ये ऊपर जाने के बाद में यहाँ हमें इमेज मिल जाएगी। जो इमेज मिलती है वो काफ़ी डिटेल्ड इमेज होती है, ठीक है, और मैग्नीफाई होती है, यानी हम काफ़ी बड़ा उसको देख सकते हैं, मैग्नीफाई बोल सकते हैं। और इसका जो रिजोल्यूशन पावर है वो भी ज़्यादा होता है। तो यहाँ पे क्या ओक्योर हो रहा है, इंटरफेरेंस ओक्योर हो रहा है इन दोनों रेज में। जैसे एक तो जाएगी स्पेसिमेन से होके, यानी स्पेसिमेन से होके जाएगी, वहाँ पे क्या है, डेंस एरिया है, और जो स्पेसिमेन के साइड से जाएगी वो डेंस एरिया नहीं है, वो तो खाली एरिया है। तो इन दोनों में ये ऑब्जेक्ट रे और रेफरेंस रे में क्या होगा, इंटरफेरेंस ओक्योर होगा। इनमें से एक रे तो यहाँ से जब निकलेगी तब क्या हो जाएगी, रिटार्डेड हो जाएगी, दूसरी क्या हो जाएगी, एडवांस हो जाएगी। और ये जो डिफरेंस ऑक्योर हुआ है, ठीक है, इसी की वजह से यहाँ पे इमेज प्लेन पे हमें इमेज देखने को मिलती है। ओके, सो आई होप समझ में आ गया होगा।
सो फाइनली कुछ applications देख लेते हैं यहाँ पे कि इसकी क्या एप्लीकेशन है। तो these interference techniques have advantage, कुछ इसके एडवांटेज भी हैं जिसके अंदर जो अनस्टेन्ड बायोलॉजिकल सैंपल को हम यहाँ पे देख सकते हैं और लिविंग सैंपल को भी हम यहाँ पे देख सकते हैं। और इसका जो एप्लीकेशन है वो बायोलॉजी में, क्रिस्टेलोग्राफी में, मिनरेलोजी में और केमिस्ट्री के अंदर हमें इसके applications देखने को मिल सकते हैं। और इसके साथ ही साथ हमें देखने को मिलेगा कि इसका जो रिजोल्यूशन है और क्लैरिफाई जो इमेज है वो हमें यहाँ पे देखने को मिलेगी। यहाँ पे मतलब ज़्यादा क्लियरिटी हमें देखने को मिलती है इस टेक्निक के अंदर। सो ये कुछ फील्ड्स थे जहाँ पे इसका यूज़ किया जाता है, लेकिन साथ ही साथ कुछ इसकी लिमिटेशंस भी हैं। तो लिमिटेशंस की बात करें तो क्या है, on the other hand these techniques also have limitations as its requirement for a transparent sample of similar refractive index, यानी कि जो हमारे पास में ट्रांसपेरेंट सैंपल है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो होगा, इस ट्रांसपेरेंट सैंपल का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है वो इस जो टेक्निक है या इस microscopy में जो चाहिए होता है वही होना चाहिए और ये कंपलसरी होता है। और इस microscopy से क्या होगा कि जो थिक, अ, टिश्यू स्लाइसेस है या फिर पिगमेंटेड सेल है उनको हम नहीं देख पाएँगे, और या फिर जो नॉन बायोलॉजिकल सैंपल्स होते हैं, ठीक है, नॉन बायोलॉजिकल सैंपल जो होते हैं उनको भी हम नहीं देख पाएँगे, क्योंकि ये जो microscopy टेक्निक है वो पूरी तरह से पोलराइजेशन डिपेंडेंस होती है, ठीक है। तो ये कुछ लिमिटेशंस थी इसके बारे में। I hope topic पूरा समझ में आ ही गया होगा। अगर फिर भी थोड़ा डाउट बचता है तो, अ, जो वीडियो है उसको वापस से आप रिपीट कर लेना या फिर कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो किसी भी डाउट के बारे में। सो, आप इसका पीडीएफ जो है वो Telegram चैनल पे आपको मिल जाएगा। Telegram चैनल का लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अ, आप चाहो तो Twitter पे भी फॉलो कर सकते हो। ये जो वीडियो है वो आपको नेक्स्ट वीडियो इसी का मिलेगा, या तो ये लाइव कर दूँगी मैं या फिर इसका वीडियो बना देंगे। आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। ये सारे के सारे टाइप आपको एक ही वीडियो में मिल जाएँगे Light Microscopy के। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना गाइज और शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ में, और सब्सक्राइब नहीं करा है चैनल को तो सब्सक्राइब भी कर देना और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना ताकि नेक्स्ट वीडियो जब भी आए तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। So thank you so much guys.